हाँ जी हलो एवरीबन वेरी गुड आफ्टनून तो आल मैसेल गौरवराना वेलकम तू सक्सिस्ट्री और आज हम डिस्कुस करने की कोशिश करेंगे नाउन का नेक्स पार्ट जो की प्रीवियस लेक्चर से थोड़ा सामारा रह गया था तो एक बार बता दीजी क्या मैं आडिबल हूँ हाँ जी आइधिंक के मैं आडिबल हूँ और कोई इशू नहीं आ रहा है तो आज का जो हमारा पोर्शन रहेगा वह एक्जाम ओरियंटेड नाउन पर रहेगा लास्ट टाइम हमने डिस्कुस किया था बेसिक्स आफ नाउन जिसमें हमने समझने की कोशिश क थी कि टाइपस आफ नाउन कौन-कौन से हैं यहां हम एक्जाम ओरियंटेड नाउन की बात करेंगे देखिए एक्जाम ओरियंटेड नाउन जब मैं यह बात कह रहा हूँ तो मेरा मतलब है कि हम सीधा एक्जाम स्पेसिफिक बातों को समझने की कोशिश करेंगे ठीक है जी आचा ठीक या राजिंदर जी कुछ पढ़ा हुआ काम आया चलिए बहुत अच्छी बात है अगर आपको help मिली तो noun part 2 हम शुरू करेंगे भई चलिए तो noun part 2 में शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ तो के exam specific noun को हम दो तरीके से डिवाइड करते हैं ठीक है और वो दो तरीके क्या है और दो टाइप क्या है एक आपके लिए है countable noun ठीक है और दूसरा है आपके पास uncountable noun जब हम इनकी बात करते हैं ठीक है countable और uncountable की तो हम exam specific points से हम इन दोनों चीज़ों को ठीक है यूज करते हैं अब countable nouns क्या है basically those nouns which can be measured in the form of numbers या फिर आप उन्हें count कर सके in the form of 123 ठीक है उन्हें क्या बोलता है countable uncountable वो चीज़े जो आप count नहीं कर सकते ठीक है count नहीं कर सकते नहीं प्रियंक का कुमारी जी ऐसा नहीं होता है हाँ जी कोई बात नहीं राजिंदर जी तो countable और uncountable की बात कर रहे थे countable जैसे students ठीक है students क्या है countable है अब यह countable क्यों है क्योंकि आप इन्हें count कर सकते हैं 12345 ठीक है जबकि uncountable क्या हो गया हमारे लिए milk ठीक है इसे आप count नहीं कर सकते इसे आप सिर्फ क्या कर सकते हैं ठीक है अब uncountable nouns क्या हुए जिन्हें आप count नहीं कर सकते हैं इनके दो rules है exam oriented concept कौन कौन से हैं इनके साथ वो देखो पहला concept that you cannot use a और an before this ठीक है अब a और an before this इसका क्या मतलब है देखो uncountable noun है आप उसे count नहीं कर सकते तो you cannot define कि वो एक है या फिर एक से ज़ादा है ठीक है आप यह define नहीं कर पाएंगे कि वो एक है या फिर एक से ज़ादा है तो आप उससे पहले a या an use नहीं करेंगे पहली चीज़ दूसरा आप इसकी plural form भी use नहीं कर सकते हैं आप इ ठीक है happiness तो happiness होता है कुछ हां जी बताओ क्या happiness होता है कहीं पर हम word use करते हैं आपने सुना हो happiness ठीक है या happiness यह सुना हो हां जी बताएं क्या हम ऐसा कोई word use करते हैं राजिंदर कह रहे हैं no ठीक है क्या और किसी ने सुना है तो बता सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपने कहीं पर पढ़ा है ठीक है विदी सेंग नो ठीक है शिपराइस सेंग नो हाँ जी तो ओविएसली हमने जो है इन वर्ड्स का सिगुलर फ़ॉम इससे पहले ए आया नहीं देखा नहीं इसकी प्लूरल फ़ॉम देखिए तो बस आपको यह चीज समझ करके चलना है ठीक है अब दूसरा कि अनकाउंटेबल नाउं तो समझ में आ गया कि उससे पहले या या नहीं नहीं करना है नहीं उसकी प्लूरल फ़ॉम यूज करने है लेकिन यह होते कौन-कौन से हैं जितने भी अबस्त्राक नाउंस आपने प असे ही लिफृड थिंग्स आठ ऑ्लॹ लिकृड ख़ृड थिंग्स और अंकांटेबल देखे सारे लिकृड थिंग्स क्या स muffled वेदर इल्यश्च में होंगी उनकांटेबल वेदोत्रोल जो भी है वह सभी क्या है आपके लिए अनकांटेबल अनकांटेबल क्योंmachen यह होंगी, वो uncountable रहेंगी, ठीक है, पहली चीज, तो अब इसके साथ हमारा आ गया name of metals, name of metals, name of metals like you can say that gold, silver, or iron, ठीक है, these are the things that are uncountable, totally uncountable because these can only be measured, ठीक है, तो ये चीजें हमारे सामने हैं, शार्द आपको clarify हो गया होगा, समझ में आ गया होगा चीजों का, कि किस तरीके से हम इने आगे बढ़ा सकते हैं, बताओ, clear है भाई अभी तक, एक बार फटा-फट बता दो, फिर आगे बढ़ता हैं, yes, go ahead, okay, ठीक है, clear है, I think, कोई issue नहीं है किसी को, और like जरूर करें, सेशन को, शेयर जरूर करें, this is the free course for ESIC, Steno, UDC and MTS examination, और इसमें आपको डेली तीन क्लासेज मिलती हैं, English, Maths और Reasoning की, ठीक है, GS की भी आपको जल्दी ही क्लासेज मिलेंगी, तो don't worry, ठीक है, उसकी information आपको टेलीग्राम ग्रूप पर मिल जाएगी, and टेलीग्राम लिंक का, जो टेलीग्राम का जो लिंक है, वो description में वहाँ जाकर कि अब उसे जाइन कर सकते हैं, चली, तो यह वाला point आपको clarify हो गया होगा, now, a question comes, ठीक है, क्या आपने कभी golds use किया है, या आपने silvers use किया हो, या फिर आपने irons use किया हो, क्या ये words use होते हैं, हाँ जी, बताएं, क्या ये words हम use करते हैं, ठीक है, in English language, abstract noun, बिल्कुल abstract noun क्या होता है, जो सिर्फ feeling है, जिससे आप feel कर सकते हैं, मतलब touch नहीं कर सकते हैं, बेसिकली, हाँ जी, मतलब नहीं किये हैं, देखो, लेकिन इनका usage होता है, golds and silvers are used for medals, ठीक है, when we say golds, like two golds, India has won two golds in the Olympics, तो हम इस तरीके से बात करें, तो वहाँ पर meaning क्या है, medals का है, irons, irons का meaning क्या होता है, देखो, ध्यान से समझना, irons, जो हमारे पास use होता है, वो use होता है handcuffs के लिए, इसके लिए use होता है, handcuffs के लिए, ठीक है, हतकडी के लिए हम irons use करते हैं, तो ये चीज समझनी बहुत जरूरी है, ठीक है जी, तो दोनों को आप समझ सकते हैं, और utilize कर सकते हैं, ठीक है, अगर इस type का question आता है, तो आपको पता होना चाहिए, ये plural form का meaning क्या है, अब जैसे ये आ गया word, ठीक है, waters, waters का meaning क्या है, समुद्र से है, ठीक है, और you can say that a large quantity of water, like international waters, तो महाँ पर क्या meaning हो जाएगा, international sea, international sea से related हो जाएगा, waters को हम किस के लिए, a large quantity of water, or you can say that sea के लिए हम use करते हैं, बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल ठीक है, चलिए, बिल्कुल सही है विधी का आंसर, अब बात करते हैं, countable nouns की, sorry, uncountable पर ही focus करते हैं, जैसे little है, ये uncountable के साथ आ सकता है, less है, ये भी uncountable के साथ आ सकता है, much, ये भी uncountable के साथ आ सकता है, ठीक है, अब normally यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या क्या आती है, हमें पता नहीं होता है, हमें अब ध्यान किसका रखना है, countable और uncountable, बस दो चीज़ों का ध्यान रखना और तीसरी किसी चीज़ का ध्यान नहीं रखना, ध्यान रखना, ठीक है, अब इसकी जगे पर क्या यूज करोगे, ठीक है, बताओ, many, अजी, क्या यूज करोगे, many, बताओ भाई, few, ठीक है, much की जगे पर many आ गया few ठीक है यह आ गया हमारे पास तो यह much के जगे पर हम क्या use करते हैं many use करते हैं in terms of countable in terms of countable nouns तो यह दो इनके लिए आएंगे many और few जबकि यह जो words है यह किसके लिए आएंगे uncountable के लिए किसके लिए आएंगे uncountable के लिए ठीक है अब जैसे एक word बहुत बार use होता है पता नहीं आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा a score of what is the meaning of this can you please tell me हाँ जी क्या meaning होता है a score of का जब हम किसी sentence में score of use करते हैं तो क्या meaning होता है बताएं फटा फट देखता हूं कौन answer करता है हां जी बताओ भई किसको नहीं पता अच्छा पढ़ा ही नहीं किसी ने पढ़ा ही नहीं किया अच्छा देखो score of होता है lot of amount of ठीक है या बहुत जादा ठीक है उसके लिए हम क्या use करते है score of books a score of books ठीक है तो यह वाला थोड़ा सा चीज आपको पता होनी चाहिए कि score of books हम कहां पर use करते है score of का meaning क्या होता है हां something large you can say that something large yes question देखते है exam oriented question क्या होता है जैसे no less than 50 students are in the class हाँ जी यह वाला question है आप इसमें error बताएं कि क्या error है कोई error दिया गया है अगर आपको लग रहा है कि कोई error नहीं है तो you can choose no error सीधा सीधा आपको no error का option चूज करना है देखते हैं कि आप क्या answer निकालते हैं ठीक है most important thing is आपको find out करना है noun noun अगर find out कर लिया तो एरर भी easily मिलने के chances रहेंगे तो चलिए देखते हैं क्या find out करते हैं देखें धियान से question is no less than 50 students are in the class विधी कुछ कह रहे हैं ठीक है राजिंदर जी का भी answer आ गया है सभी answer करें भई कि देखते हैं क्या answer आता है कि काज को कि शिपराश ना का भी answer आ गया है देखेंगे sentence में जो हमरे पास noun है and that is countable 50 students यह student जो है countable ठीक है अब यह countable हो गया तो countable के according अगर आप देखेंगे तो पहला यहां पर error है less less cannot be used with countable nouns ठीक है तो आप less को remove करेंगे दूसरा कहीं बार ऐसा लगने लगता है students को कि no less than yes starting में जो term आ गई है यही incorrect है तो ऐसा नहीं है you can use no in the very starting of the sentence तो आपको ऐसा नहीं सोचना है कि no जो है वो गलत है बिल्कुल भी तो ऐसा ना करें अब इस less की जगे पर जैसा कि हमने अभी discuss किया था कि हम less की जगे पर few use कर सकते हैं ठीक है क्या use कर सकते है few can be used with countable nouns ठीक है तो अब आप बताओ कि few than के साथ जाएगा या फिर than के according इसमें कुछ changes होंगे जैसे हम than से पहले क्या use करता है comparative degree use करता है bigger than shorter than larger than smarter than तो हम यहां पर उसी तरीके से comparative degree use करेंगे and the word will become fewer ठीक है इसकी comparative degree क्या बन जाएगी fewer बन जाएगी comparative degree वह होती है जिसमें आप suffix में er add करते है ठीक है तो हमारा correct जो formula बनेगा correct जो sentence बनेगा यहां पर after the changes क्या रहेगा no fewer than ठीक है जी because noun जो था वो countable था उसकी वज़े से आपने less को change किया and less की जगे पर suitable option था few condition sentence की थी than के साथ comparative degree आना था तो बस fewer change किया है ठीक है clear है भाई एक बर बता दे है हाँ जी is this clear चली ठीक है बहुत अच्छी बात है समझ में आ गया दूसरा question देखते है बहुत ध्यान से समझेगा sentence को हां जी देखना है और बताना है कि क्या कोई error दिया गया है यहां पर हां जी हां जी देखें इस type का question ना आपके जो एससी का CHSL का exam है चाहे वो CGL का exam है या फिर उसी level के और exam भी है उन सब में इस type का question जो है वो दिया जाता है same concept पर बेस्ट हां जी देखें यह एक ऐसा syntax का form है कि मतलब generally लोग इसमें confused होई जाते हैं थोड़ा सा दिक्कत रहती है राजिंदर सिंग जी अगर आप limit cross करके words लिखते हैं हाँ थोड़ी सी दिक्कत रहती है हमेशा चलिए ठीक है यहां पर है I do not have 100 rupees note 100 rupees देखो अगर मैं इस note को हटा दूं यहां से ठीक है अगर यह यहां से remove कर दिया जाए and we are removing this note from here तब 100 rupees ठीक है I do not have 100 rupees वो क्या बता रहा है एक term बता रहा है एक quantity बता रहा है कि मेरे पास 100 रुपय नहीं है लेकिन वो क्या कह रहा है यहां पर मेरे पास 100 रुपय का note नहीं है we are talking about the note ठीक है हम उसकी बात कर रहे हैं यहां पर 100 रुपय की बात नहीं कर रहे है तो इस note की बात हो रही है तो यहां पर 100 rupees नहीं in the sentence ठीक है जी हां जी clear है कोई बात नहीं राजिंदर सिंग जी हां जी चलिए समझ में आगे है न यह वाला ठीक है clear है यह सभी को एक बार बता दें फिर आफट फिर आगे बढ़ते हैं और सेशन को शेर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ और अगर आप नए है चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा चलिए clear आगे बढ़ते हैं अब यहां पर बात करते हैं यह थी बात uncountable nouns की countable nouns की बात कर लेंगा ठीक है countable which can be counted general ठीक है पहली definition these are of two types you can say that singular and plural singular and plural ठीक है अब singular का मतलब और plural का मतलब आप सभी को बता है के एक होगा तो उसे singular कहते है एक से जादा होगा तो उसे plural कहते है ठीक है जी अब देखो यहां पर आता है यह वर्ड डेटा यह singular है यह plural देखने से पता नहीं चलता है normally हमें एक definition पता है singular से plural बनाने के लिए ऐसी है यह साड़ करते हैं but that is not the complete part of making or complete process of the making plurals from singulars क्या होता है कि हर एक वर्ड के different rules है ठीक है हर एक type के अलग rules है जैसे data data जो है that is plural ठीक है यह क्या है plural है इसकी singular form क्या होती है डेटम क्या होती है डेटम अब इसे हम collective noun की तरह यूज करते हैं किस की तरह यूज करते हैं collective noun की तरह collective noun में singular भी हो सकता है और plural भी हो सकता है data is भी यूज कर सकते है और data are भी जैसे कि concept समझाया था ना last class में कैसे we can use collective noun in both the forms singular as well as plural ठीक है जी कि ऐसे ही हमारे पास multiple चीज़ें आती है जैसे syllabus है प्लेवस की plural form क्या होती है देखें कौन बताएगा भी what is the plural form of syllabus कि हाँ जी बताएं कि देखते हैं कौन आंसर करता भी हाँ जी स्लेवस की plural form बतानी है राजेंदर सिंग का आंसर आया है विदी का आंसर आया एंड ओनली टू नो तो देखो स्लेवस सिंगुलर है ठीक है एंड तो मेक इट प्लूरल हम यहां पर यह लिखते हैं स्लिबाए ठीक है क्या ही लिखते हैं स्लिबाए लिखते हैं अब आप समझ करके चलेंगे वर्ड के अकॉर्डिंगली प्लूरल बिनाने के रूल से तो वो समझते हैं एक बार और थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि एक्जाम में इससे रिलेटेड कोईशन्स आते हैं ठीक है ठीक है अज इस नहीं होता है निहारिका जी चलो पहले बिल्कुल बेशिक रूल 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 वन रूल रूल क्या कहता है एक अगर और यह से एंड के किसी word के end में आपको क्या मिल गया S मिल गया SS मिल गया PH मिल गया ठीक है यह मिल गया या SH मिल गया तो आपने क्या करना है बस and में add कर देना है ES क्या add कर देना है ES add कर देना है और plural बन चाएगा देखो कैसे bus buses bush बुश बुशेज बेंच बेंचेज ठीक है एट्सेटरा है समझ में पहला रूल था ज्यादा मुश्किल नहीं था कि सिंगिलर से प्लूरल कैसे बनाते हैं रूल वन ठीक है अब दूसरा देखता है रूल 2 तो क्या कहता है कि कि अगर किसी वर्ड के एंड में X आ जा जाहें ठीक है वर्ड के एंड में क्या मिले एक्स तो आप उसमें ऐस एड कर देते हैं क्या कर देते हैं जैसे आपक्स, औक्स अखस औक्स, अखस, तुरोम, Oxes इसकी plural form नहीं है Plural form क्या है? Oxen Plural form क्या है? Oxen है अब यहाँ पर आपको यही समझने वाली और याद रखने वाली चीज है कि इसी से वो question पूछे का Because this is exception यही क्या है हमरे लिए? exception है और वो यही से question पूछता है Normally जो questions आते हैं वो exceptions से आते है या तो आपको rule पता नहीं होता rule पता है तो आपको exception पता नहीं होता है ठीक है? तो आपको exception को याद रखना समझना बहुत ज़रूरी है ठीक है भाई? clear है? समझ आ गया? ठीक है ना? तो exception याद रखना है ठीक है? बाकी rule याद रखो या नहीं रखो यह तुमपाड़िपेंट करता है हाँ जी sheep का आया था sheep का तो sheep ही रहता है यह तो आपको पता ही है हाँ जी ठीक चले rule number 3 पर चलते हैं अब rule 3 क्या कहता है ठीक है rule 3 में क्या आया यह suffix में y आ गया और उससे पहले क्या हो गया आपको o मिल गया o मतलब wovel कि end में अगर किसी word के suffix की form में y मिलता है और उससे पहले क्या हो wovel हो तो आप सिर्फ क्या करता है s add कर देता है s add कर देता है ठीक है जैसे boy boys toy toys ठीक है जी यह रहे इसका कोई exception नहीं है कोई exception नहीं है simple अगर किसी word में आपको क्या मिला y से पहले wovel मिल गया तो आपने इसी तरीके से उससे कर देना है ठीक है जादा कुछ सोचना नहीं है इसका दूसरा rule भी है rule 3 part b part b क्या गयता है y आया लेकिन उससे पहले आगया consonant क्या आगया consonant ठीक है जी अब consonant आगया माल लिया तो y को remove करेंगे आप change करेंगे और y को replace किया जाएगा ies से you're going to replace y with ies ठीक है और ies के साथ हम उसे plural form बना देंगे देखो joy जो है ना वो noun नहीं है ठीक है कौन सा noun नहीं है ये समझेंगे countable noun नहीं है वो uncountable है राजिंदर सिंग जी ठीक है तो uncountable की तो plural form बनती नहीं है वो तो हम पहले देख चुके है है ना क्पत्ता है मुटर बनम मुट है तोटा रस सचो़ तो तो पनि जुशा प्ती कानल तो पैसल – मुटर। इस वो log P चलि ठीक है कोई बात नहीं राज कुशूर जी ठीक अब question देखते हैं जैसे cry cry को आप क्या वो करोगे cries cry tries ठीक है नाउन और वर्ब की फॉर्म में यूज किये जा सकते हैं तो आप confused मत हो जाना cherry means cherries ठीक है तो आप ध्यान रखें कि हमारे पास तीन वर्ड्स थे हमने तीनों में Y को change किसमें किया है I,E,S में change किया और देखा कि Y से पहले हमारे पास क्या आ रहा है consonant आ रहा है ठीक है तो ये दो चीज हमने समझ ली और समझने की कोशिश की apart from that अगर हम यहां से आगे बढ़ें जैसे आता है word poetry ठीक है Y से पहले ये है तो इसकी plural form क्या होगी बताएंगे हाँ जी rule number 3 था निहारिका जी जिसमें हम Y से पहले vowel देखते थे और vowel देखने के बाद S आड़ करके उस प्लूरल बना देते थे हाँ जी हाँ जी विधी का आंसर आ गया है बिल्कुल सही आंसर आया है that poetry की जो plural form में वो poetry रहती है ठीक है ये plural form में poetry नहीं होता ठीक है ये plural form में poetry नहीं होता ठीक है ये exception है जैसे scenery scenery का भी कहा रहता है scenery ही रहता है similarly ठीक है अब एक और word जैसे peasantry हम use करता है तो peasantry is always plural because it is referred to a group of farmers ठीक है तो peasantry को हमेशा plural form में ही use किया जाता है जबकि poetry और scenery singular और plural form में same ही रहता है ठीक है हाँ जी समझ में आ रहा है ना भाई ठीक है बहुत अच्छी बात है भाई सारी चीज़ें clear हो रही है आपको next rule पर चलते है next rule क्या कहता है rule number four rule number four क्या कह रहा है कि अगर किसी word के end में आपको f और fe मिला तो convert कर दे ves में convert किसमें कर दे ves में convert कर दे plural बनाने के लिए अब जैसे यहाँ पर question क्या आता है normally knife knife की plural form क्या होगी knives ठीक है thief thief की plural form क्या होगी thieves wife wives ठीक है जी बट यहाँ पर भी exception होता है देको वही याद रखने है chief की plural form fs होता है इसमें आप change नहीं करते हैं इसमें आप change नहीं करते हैं ठीक है अगर change करोगे तो वह गलत होगा same in the form of handkerchief यहाँ पर handkerchief क्या होगा handkerchief होगा ठीक है अब यहाँ पर एक और word आता है जो हमेशा confusion में डालता है जैसे mischief ठीक है ना इसकी confusion हमेशा रहती है यह same ही रहता है singular और plural form में यह same ही रहता है ठीक है जी यह कभी नहीं बतलता है कभी आप इसे mischiefs use नहीं कर सकते mischievous जो है that is adjective ठीक है mischievous क्या है अपका adjective है तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे ऐसा नहीं है कि वो जो है plural form बन जाती है mischief की ठीक है भाई तो I guess this is clear rule number 4 is clear rule number 5 पर चलता है and do like it, share it, subscribe and if you are not on the telegram group link is in the description तो rule number 5 rule number 5 है if you find o in the suffix of any word just add es to make plural to make plural अपको क्या आड करना है es add करना है ठीक है, जैसे mango mangoes ठीक है, potato simple है, बहुत examples potatoes there are exceptions as well ठीक है, exceptions क्या है देखो, exceptions क्या कह रहे है कि photo आ गया and we get confused और हम यहाँ पर es add कर देता है video में भी confused हो जाता है ठीक है, videos ठीक है, duo duos ठीक है तो यह देख लीजे हाँ जी, roofs बनेगा भई हाँ जी, Manzitar Singh जी R, O, O, F, S हाँ जी, roofs बनेगा अ, प्रॉफ कह बता थे, roof का होगा, roofs विल्कुल सही है, तो यह वाला जैम्पल तो आएकस clear हो गया होगा, जैसे buffalo कa buffalo हो, लेकिन वो example की form में आएगा, exception नहीं आएगा, वो exception नहीं होगा, जैसाइड करता है, जैसाइड, जैसाइड, मिस्ची वियस फिर adjective है, अब अब सबसे important rule, क्या कहता है, अगर word के end में आ जाए यूएस, रूल नमबर 6 है, ठीक है, क्या कहता है, कि अगर यूएस आ जाए, तो आप यूएस को कनवर्ट करते हैं, आई में, ठीक है, to make it plural, जैसे, लिबस, लिबाई, कैक्टस, कैक्टाई, फंगस, पंजाए, ठीक है, तो यह क्या है, हमारे रूल को follow करने वाले words है, अब exception देखते हैं, जैसे octopus है, ठीक है, तो अगर आप word लिखेंगे, तो octopuses आएगा, ठीक है, देख रहे हैं, आप समझ रहे हैं, थोड़ा सा, exceptions को याद रखिएगा, octopus है, sorry, abacus है, abacuses होगा, es add होगा, तो these are exceptions as well, यह क्या है, exceptions है, हाजी clear है, कोई doubt तो नहीं है, बता दो भई, चलिए, तो यह थे rules singular से plural कैसे बनाता है, अब कुछ words already क्या होता है, plural होता है, same रहते हैं, sorry, same रहते हैं, singular और plural form, same words, words which remain same in singular and plural form, वो कौन-कौन से words है, ठीक है, बताएंगा कोई, बताते रहो अगर आपको याद है, ठीक है, कुछ मैं लिखता रहता हूँ, कुछ आप बताते रहिए, ठीक है, देखते हैं, जैसे, starting with poetry, scenery, ठीक है जी, और nature, legislation, बताओ भई, अरे भई, कोई word ही नहीं बता रहा है, बिल्कुल सही है, information, हाँ जी, बताओ, अरे भई, बताने रहे, sheep, deer, bison, ठीक है जी, fish, hair, equipment, equipment, equipment नहीं होता है, याद रखेंगे, ठीक है, बूलेंगे, नहीं, बताओ, और अंगो़ बताओ, कुछ लग रहा है तो, हाँ जी, बताओ, जी, बनागे, देखें, bachelorat भी आ गया, पार्लेमेंट भी आ गया, पार्लेमेंट थो होताह ना, Parliaments of the world, Parliaments in the world, ठीक, आइसे ना करें, फ्लीज, हाँ जी, clear है भई, समझ आ गया सभी को scissor, नहीं, scissors तो होता ही है, scissor तो use ही नहीं करते है, scissors use करते है, हाँ जी, these are some words which remain same, भई, ठीक है, अब कुछ ऐसे words हैं, जो हमेशा plural ही use होता है, ठीक है, those words which remain always in plural form, अब plural form में कैसे, देखो, वो समझो, जैसे, scissors, trousers, ठीक है, scissors हो गया, trousers हो गया, pants, cleaves, ठीक है, और कुछ बताओ, binoculars, अगर आपको भी याद है, तो आप भी बता सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, sorry, extremely sorry, तो binoculars आगया, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमारे पस क्या हो गई, plural form में use होती हैं हमेशा, ठीक है, अब why we are using these in plural forms always, because they are always used in pairs, बिना पेर के use ही नहीं हो सकते हैं, अगर ये बिना पेर के use नहीं होंगे, तो हमेशा आप इन्हें plural form में use करें, बिक है, आप इसे single use नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल सही है, spectacles आएगा, goggles आएगा, sunglasses आएगा, ठीक है, these are the words, जो हमेशा क्या होंगे, plural होंगे, ठीक है, तो clear हो गया, जल्दी से बताओ, ऐसे words जो हमेशा plural form में रहते हैं, उनके बारे में हम बात कर रहे थे, these are the words, scissors कभी use नहीं, scissors हमेशा use होता है, scissors कभी use नहीं होता, तो जब भी आपको question मिलेगा, तो आपको इस तरीके से बतलना है, बिल्कुल सही है, trousers लिख दिया भई, अल्रड़ी, हाँ जी, बिल्कुल ठीक है भई, अब बताएं मुझे clear हैं सारी चीज़े, हाँ जी, अब इस से related जो आपको doubts आएं हैं, वो आप पूछ सकते हैं, इसकी exercise आपको practice sheet जो है, वो telegram group पर शाम तक मिल जाएगी, तिल 6, ठीक है, और हम उसे कर लेंगे, ठीक है, आप कर लेना, कल की class में, शुरू में हम discuss करेंगे, सारी चीज़ें और फिर हम उसे आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, नेक्स टॉपिक कल शुरू करेंगे, कल की class में, वे गुइंग टॉ स्टार्ट प्रोनावन टुमारो, हाँ जी, बताइए, हाँ जी, कोई doubt है, doubt पूछ लेंगे, अब आपको noun से related कोई doubt आया है, या फिर subject verb agreement से related कोई, हाँ राजिंदर सिंग जी, कर सकते हैं, आप F-CAT से compare कर सकते हैं, बट जो English की vocabulary level है, वो हमेशा ही low रहेगा, ठीक है, वो F-CAT जितना tough नहीं जाता है, ठीक है, हाँ जी, F-CAT से आप बेशक compare कर सकते हैं, क्योंकि F-CAT हो गया, C-D-S हो गया, S-S-C, C-H-S-L, C-G-L, इनका level of questions जो हैं, जो पूछे जाते हैं, वो similar से ही format में रहते हैं, हाँ जी, विदी जी बता रहा हूं, जैसे हम use करते हैं, a score of books, a score of books का मतलब होता है, a lot of books, ठीक है, a number of books, मतलब many, ठीक है, जबी भी हम score of use करते हैं, तो उसका concern और meaning, many से होता है, ठीक है, उसका meaning क्या होगा, many होगा, हाँ जी, हाँ जी, clear है भाई सभी को, हाँ जी, चलिए, और कोई doubt है भाई किसी का, पूछ लें भाई, कोई किसी का कोई doubt है, तो पूछ लें जरूर और lecture को like जरूर करें, share जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, हाँ जी, चलिए, I don't think so, कोई और doubt है भाई, चलिए, ठीक है जी दिन, थैंक यू, ये नाउन आपका topic complete हो गया, कल नया topic करेंगे, उससे पहले प्रेक्टिस शीट आपको टेलिग्राम ग्रूप पर मिल जाएगी, अगर जॉइन नहीं किया है, तो link description में है, जाकर करें जॉइन करेंगे, ठीक है जी दन, थैंक यू, थैंक यू गाइस,